आज का हमारा रिक्वेस्टेड टॉपिक है trap trading. ट्रैप क्या होता है, trapped traders कौन है, ये कैसे होता है और finally how we can profit from trap traders. तो आज की वीडियो में हम इन्हीं चीज़ों को डिस्कस करेंगे। वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखें। So what is trap trading? Simply trap का मतलब होता है फॉल्स सिग्नल। फॉर एग्जाम्पल ये हमारा रेजिस्टेंस है, प्राइस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है और थोड़ा ऊपर जाता है और यहाँ हम बाय ट्रेड लेते हैं, बट प्राइस ऊपर जाने की जगह नीचे आ जाता है और हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। तो सिंपली इसे ही ट्रैप बोलते हैं। ट्रैप के और भी एग्जाम्पल हो सकते हैं इन शॉर्ट, या हम इसे प्राइस मैनिपुलेशन बोल सकते हैं, जो बिग बैंक या स्मार्ट मनी द्वारा किया जाता है ट्रेडर्स को ट्रैप करने के लिए, क्योंकि हम जैसे अनफॉर्म ट्रेडर मार्केट में पैसा लूज नहीं करेंगे तब तक ये बिग प्लेयर्स पैसा नहीं कमाएंगे। इसीलिए बिग प्लेयर रिटेल ट्रेडर के लिए फॉल्स सिग्नल का ट्रैप बिछाते हैं और जब हम इस ट्रैप में फंसकर लॉस करते हैं तो उनको प्रॉफिट होता है। तो क्या स्टॉक मार्केट में ट्रैप इथिकल है? जी हाँ, ये हंड्रेड परसेंट इथिकल है, क्योंकि स्टॉक मार्केट एक सर्वाइवल बिजनेस की तरह है। जिसके पास नॉलेज है वो सर्वाइव करेगा और जिसके पास नॉलेज नहीं है वो यहाँ से बाहर हो जाएगा। नाउ यहाँ तक हमें पता चल गया big institute and big players retail trader को ट्रैप करते हैं। अब समझते हैं वो क्यों ट्रैप करते हैं। सपोज ये रेजिस्टेंस लेवल है, अगर प्राइस को इस लेवल से नीचे आना है तो ये डायरेक्टली नीचे आ जाएगा, but smart money and big players के पास ज्यादा मनी है तो वो अगर इस डाउन ट्रेंड में सेल करेंगे तो प्राइस बहुत जल्दी नीचे आ जाएगा और उनका ऑर्डर भी फिल नहीं होगा। तो ये ट्रेड उन लोगों के लिए वैल्यू ट्रेड नहीं होगा। उनका motive sell low buy low का नहीं होता है, उनका मोटिव होता है सेल हाई बाय लो, ताकि उनका मैक्सिमम प्रॉफिट हो सके। अब देखिए बिग प्लेयर्स के पास ज्यादा ऑर्डर है तो देखिए वो कैसे इस प्राइस में अपने ऑर्डर को फिल करेंगे। उन्हें लो पर तो सेल करना नहीं है तो वो ये कैसे करेंगे। तो देखिए प्राइस रेजिस्टेंस के पास बिल्डअप लेता है तो हम रिटेल ट्रेडर सोचते हैं प्राइस जब ऊपर ब्रेकआउट देगा तो हम यहाँ बाय करेंगे, बट अगर स्मार्ट मनी सेल करना चाहता है तो वो यहीं सेल करेगा। तो हमारा ब्रेकआउट के बाद जो बाय ऑर्डर रहेगा वहीं उनका सेल ऑर्डर रहेगा। प्राइस यहाँ ब्रेकआउट देगा, फिर कंसोलिडेट करेगा और फिर नीचे आ जाएगा। प्राइस जितनी देर यहाँ रहेगा उनका ऑर्डर फिल होता रहेगा और जब बायर्स मार्केट में खत्म हो जाएंगे तो प्राइस नीचे आ जाएगा। तो इसके पीछे का रीजन बिल्कुल सिंपल है। First of all big players को वॉल्यूम चाहिए, मतलब जो उनका बड़ा सेल ऑर्डर है वो तभी फिल होगा जब उन्हें बायर्स मिलेंगे। तो रेजिस्टेंस के ऊपर उन्हें वॉल्यूम मिल गया। अगर वो रेजिस्टेंस के पास अपना बिग ऑर्डर प्लेस करते तो हैवी सेलिंग की वजह से मार्केट बहुत तेजी से नीचे गिरेगा। तो इसे अवॉइड करने के लिए रिटेल ट्रेडर को ट्रैप करते हैं। तो हम रेजिस्टेंस के ऊपर जब बाय करेंगे तो उन्हें वॉल्यूम में मिल जाएगा और स्लिपेज भी नहीं होगा। हमारा बाय ऑर्डर उनके लिए सेल ऑर्डर रहेगा। अब बात करते हैं ब्रेकआउट कब फेल होता है। जब प्राइस रेजिस्टेंस के ऊपर जाकर वापस रेजिस्टेंस के नीचे आकर क्लोजिंग देता है तो ये वार्निंग है कि ब्रेकआउट फेल होने वाला है। नाउ अब हमें कंफर्मेशन सिग्नल चाहिए। आइए अब हम देखते हैं इसे वॉल्यूम के साथ कैसे एनालाइज करते हैं। पहले एक रियल ब्रेकआउट का एग्जाम्पल देखते हैं। जेन्युइन ब्रेकआउट में ब्रेकआउट कैंडल का वॉल्यूम हाई होना चाहिए। नेक्स्ट जब प्राइस रिटेस्ट करता है तो इसका वॉल्यूम कम होना चाहिए और कैंडल्स छोटे होने चाहिए। रिटेस्ट के समय प्राइस भी गिरता है और साथ ही साथ वॉल्यूम भी गिरता है। और नेक्स्ट प्राइस को इसकी लेवल पर होल्ड करना है, ये हम कैंडलस्टिक पैटर्न को देखकर पता लगा सकते हैं। लाइक कोई long wick candle, like pin bar, shooting star, hammer, doji, marubozu etcetera. और जब प्राइस यहाँ से बढ़ना शुरू करे तो अगेन वॉल्यूम बढ़ना चाहिए। तो ये कुछ कंडीशन आप ब्रेकआउट के समय ध्यान रख सकते हो। फर्स्ट, ब्रेकआउट कैंडल का वॉल्यूम हाई होना चाहिए। सेकंड, रिटेस्ट कैंडल का वॉल्यूम कम होना चाहिए। आपको चेक करना है क्या प्राइस की लेवल को होल्ड कर रहा है, ये आप कैंडलस्टिक पैटर्न की हेल्प से समझ सकते हो। थर्ड, क्या प्राइस की लेवल को होल्ड कर रहा है, ये आप कैंडलस्टिक पैटर्न की हेल्प से समझ सकते हो। और फोर्थ, जब प्राइस ऊपर जाए तो उसका वॉल्यूम भी हाई होना चाहिए। अब देखिए, जरूरी नहीं है सारे पॉइंट होंगे तभी ब्रेकआउट काम करेगा। हाँ, अगर आप ये पॉइंट ब्रेकआउट के समय ध्यान रखते हो तो आपके लॉस कम होंगे। आइए अब फॉल्स ब्रेकआउट के एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ भी प्राइस हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट देता है, बट रिटेस्ट कैंडल का साइज बड़ा है विद इंक्रीज इन वॉल्यूम। अगला कैंडल रेजिस्टेंस को ब्रेक करके वापस इसके नीचे क्लोजिंग देता है, तो ये फर्स्ट वार्निंग सिग्नल है। प्राइस हाई वॉल्यूम के साथ नीचे आता है। नेक्स्ट फिर प्राइस इस लेवल को जब रिटेस्ट करता है तो यहाँ वॉल्यूम लो होता है और जब प्राइस वापस नीचे जाता है तो वॉल्यूम हाई होता है और इस लेवल के ब्रेक पर हम यहाँ एंट्री ले सकते हैं। ये बस एग्जाम्पल थे, रियल चार्ट में इतनी चीजें क्लियर नहीं होती, लेकिन आपको व्यू देने के लिए मैंने इन एग्जाम्पल को यूज किया। अब देखिए हम ब्रेकआउट फेलियर को कहाँ यूज कर सकते हैं। First, previous day high low. Suppose ये प्रीवियस डे का हाई और लो है तो आप इन लोकेशन पर ब्रेकआउट फेलियर देख सकते हो। Second, opening range high and opening range low. Suppose ये हमारा आज का ओपनिंग रेंज हाई है और ये लो है तो हम यहाँ पर ब्रेकआउट फेलियर को देख सकते हैं। Third, last swing low and last swing high in trending market. Suppose market up trend में है तो ये हमारा सपोर्ट लेवल है, तो हम यहाँ तो हम यहाँ ब्रेकआउट फेलियर देख सकते हैं। और फोर्थ है एनी की लेवल। अब देखते हैं इन्हें हमें ट्रेड कैसे करना, एंट्री एग्जिट कैसे होना है। इसके कुछ पॉइंट याद रखिए। फर्स्ट, क्लीन की लेवल, मतलब जो की लेवल है चाहे वो सपोर्ट हो या रेजिस्टेंस, वो क्लियर होना चाहिए। Second, breakout. Third, breakout fail. Fourth, testing key level, जिसमें हम कैंडलस्टिक को देखेंगे। और fifth, confirmation with volume and candle. अब एग्जाम्पल्स देखते हैं कि ब्रेकआउट फेल क्यों हुआ और कैसे हम इससे प्रॉफिट बना सकते थे। यहाँ देखिए, ये हमारा रेजिस्टेंस है। नेक्स्ट प्राइस इस लेवल को ब्रेक करता है। नेक्स्ट प्राइस यहाँ कंसोलिडेट करता है। कोई भी कैंडल इस ब्रेकआउट के ऊपर फॉलो थ्रू नहीं देता। नेक्स्ट एक रेड कैंडल रेजिस्टेंस के नीचे क्लोजिंग देता है, तो हमारा ये फॉल सिग्नल है यहाँ रिटेल ट्रेडर ट्रैप हो चुके हैं। नेक्स्ट यहाँ एक टेस्ट कैंडल है और जब नेक्स्ट कैंडल इसके लो को ब्रेक कर देता है तो हम यहाँ शॉर्ट कर सकते हैं। जितने लोगों ने ऊपर बाय किया होगा यहाँ कहीं ट्रिगर हुआ होगा और उनका स्टॉप लॉस मतलब सेल ऑर्डर, और बहुत से स्मार्ट ट्रेडर भी होंगे जो इस ब्रेकआउट फेल में शॉर्ट पोजीशन बनाएंगे। तो इस प्रकार यहाँ सेलिंग प्रेशर के कारण फर्स्ट फॉल देखने को मिलता है। Breakout with high volume, low volume consolidation, फिर हाई वॉल्यूम के साथ नीचे आया, low volume retest and confirmation candle. देखिए हर बार परफेक्ट एग्जाम्पल नहीं मिलेगा, फॉल्स ब्रेकआउट के लिए वॉल्यूम इफेक्टर हो सकता है और इसके साथ अदर फैक्टर भी है। बस आपको ट्रैप ट्रेडर के इमोशंस को समझना है। सोचिए अगर आप ही इस ट्रैप में फंसे हुए हो तो वो कौन सा पॉइंट है जहां आप एग्जिट होंगे, कहां आपका स्टॉप लॉस होगा। इस बेस पर आप शॉर्ट ट्रेड ले सकते हो क्योंकि बिग प्लेयर्स हमारे स्टॉप लॉस और इमोशंस को हिट करते हैं या उस बेस पर काम करते हैं। सेम अगर सपोर्ट लेवल पर फॉल्स ब्रेकडाउन मिलता है तो हम वहां भी ट्रैप ट्रेडर के स्टॉप लॉस पॉइंट और इमोशंस के अकॉर्डिंग बाय ट्रेड ले सकते हैं। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है और यहाँ ब्रेकआउट कैंडल का वॉल्यूम लो है तो ये फॉल्स सिग्नल है कि ये ब्रेकआउट फेल हो सकता है। नेक्स्ट प्राइस कुछ सेशन में नीचे आ जाता है, देन प्राइस इस लेवल को टेस्ट करता है, फिर एक रेड कैंडल इसके लो को ब्रेक करता है तो हम यहाँ शॉर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, यहाँ देखिए ब्रेकआउट तो हुआ है पर कैंडल का मेजोरिटी पार्ट रेजिस्टेंस के नीचे है और यहाँ हमें अपर विक भी देखने को मिलता है, मतलब यहाँ अभी भी सेलर्स हैं। मतलब ऐसे ब्रेकआउट ब्रेकडाउन जहाँ कैंडल का मेजोरिटी पार्ट की लेवल के अंदर है और हमें ब्रेकआउट के साथ लॉन्ग विक देखने को मिलता है, तो ऐसे ब्रेकआउट ब्रेकडाउन को अवॉइड करना चाहिए क्योंकि ब्रेकआउट हमेशा क्लियर होना चाहिए। अब देखिए फॉल breakout trading में आप अपने एक्यूरेसी को बढ़ा सकते हो with the help of trade. Suppose अगर मार्केट अप ट्रेंड में है और अप ट्रेंड के दौरान हमें सपोर्ट लेवल पर फॉल्स ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो इसके बेस पर हम एक अच्छा ट्रेड ले सकते हैं। सेम डाउन ट्रेंड के दौरान अगर रेजिस्टेंस पर फॉल्स ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो हम यहाँ एक अच्छा शॉर्ट ट्रेड ले सकते हैं। आइए एक एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए मार्केट अप ट्रेंड में है और ये हमारा प्रीवियस रेजिस्टेंस है जो सपोर्ट का काम कर सकता है, मतलब ये हमारा की लेवल है। नेक्स्ट प्राइस वापस इस लेवल को अप्रोच करता है। अब देखिए प्राइस इस लेवल को ब्रेक कर देता है। अब आगे देखते हैं क्या होता है। यहाँ प्राइस इमीडिएटली कुछ कैंडल में वापस इस लेवल के ऊपर आ जाता है और क्लोजिंग देता है, मतलब ये फॉल्स ब्रेकडाउन सिग्नल था। अब कंफर्मेशन के लिए हम एक फ्रेश ग्रीन कैंडल के बनने का वेट करेंगे जो टोटली इस की लेवल के ऊपर बने, फिर इसके बेस पर हम यहाँ एक लॉन्ग ट्रेड ले सकते हैं। सेम डाउन ट्रेंड के लिए भी अप्लाई होता है। सो दोस्तों इस वीडियो से अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी, अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए best of luck. Trading secret 2.0।